नमस्कार साथियों, इस समय आप देखिए राजस्थान की सात विधानसभा सीटों पर उपचुनाव के लिए लगातार सुबह से ही ताबड़तोड़ तरीके से वोटिंग चल रही है। मतदान केंद्रों पर लंबी लंबी कतारें हैं। इसी बीच सबकी निगाहें Khinvsar पर है और Khinvsar के अंदर करीबन एक घंटे भर पहले ही Congress की प्रत्याशी डॉक्टर ratan choudhary ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो जारी किया है, कुछ एक फोटो जारी की है, जिसके बाद में सनसनी फैल गई है। डॉक्टर ratan choudhary का एक 30 सेकंड का एक वीडियो है जिसके अंदर वो सीधे तौर पर यह आरोप लगा रही है कि बीजेपी के कुछ कार्यकर्ताओं ने मुझ पर गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की है और उसके बाद में उन्होंने वीडियो जारी करके तमाम तरीके से आरोप लगाए हैं और सीधे तौर पर कहा है कि ये तो देखिए अभी तक तो ये, आ, इनके विधायक ही नहीं बने और उससे पहले इनकी तानाशाही है वो शुरू हो गई है। इसी बीच आप देखिए लगातार जो, आ, Khinvsar के अंदर वोटिंग परसेंटेज जो नजर आ रहा है या पैटर्न जो नजर आ रहा है, जबरदस्त तरीके से लोगों के अंदर उत्साह है। सुबह 9 बजे के आसपास ही 11% के आसपास जो वोटिंग थी वो हो गई थी और उसके बाद में 11 बजे के आंकड़े आने हैं। लेकिन जिस तरीके से ratan choudhary ने और जो उनके जो, अ, पति है, अ, पूर्व आईपीएस है, उन्होंने सोशल मीडिया पर 3 फोटो जारी किए जिसके अंदर सीधे तौर पर बा-, एक बोलेरो कैंपर है जिसके ऊपर रेवतराम Danga का फोटो है और उसके बाद में ratan choudhary। जो इस आरोप के अंदर कितनी सच्चाई है ये तो पुलिस की जांच के बाद ही पता चलेगा। लेकिन ratan choudhary के आप देखिए कल रात को भी जो राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी की पूर्व विधायक है इंदिरा बावरी है, उन्होंने भी, अ, उस समय पुलिस पर गंभीर आरोप लगाए थे कि साहब मैं शादी के अंदर जा रही थी, मुझे परेशान किया जा रहा था, मेरी गाड़ी है। तो उस पर पुलिस की ओर से सफाई भी दी गई थी कि, कि साहब आपकी गाड़ी के आगे विधायक लिखा गया था। और कुल मिलाकर आप देखिए Khinvsar के अंदर जिस तरीके का जो चुनाव है वो और ज्यादा दिलचस्प हो गया है इस वीडियो को जारी करने के बाद में। क्या कुछ इस वीडियो के अंदर, क्योंकि आप देखिए यहां पर, अ, राजस्थान सरकार के कई मंत्री विधायक लगातार है वो, अ, पिछले कई दिनों से प्रवास कर रहे थे और बीजेपी को कहीं ना कहीं इस बार उम्मीद है कि जो पिछले कई सालों से लगातार हनुमान बेनीवाल की सीट है तो यहां पर वनवास है वो खत्म हो सकता है। ratan choudhary ने सीधे तौर पर अब देखिए वो, अ, गाड़ी चढ़ाने का आरोप लगाया। उनका सीधे तौर पर यही कहना कि गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की गई थी और उसके बाद में बीजेपी के जो कार्यकर्ता थे वो मतदान के, अ, मतदान के दिन ही आप देखिए इस तरीके से जो ratan choudhary का सीधे तौर पर वीडियो जारी करना अपने आप में, लेकिन इस वीडियो के अंदर ratan choudhary के आरोप के अंदर कितनी सच्चाई है यह तो पुलिस और प्रशासन की जांच में ही सामने होगा। क्या कुछ डॉक्टर ratan choudhary ने कहा, सुनिए।
नमस्कार मेरे Khinvsar के मतदाताओं, आप आज देख सकते हैं कि अभी तो वो निर्वाचित भी नहीं हुई है, उसके बाद भी भारतीय जनता पार्टी के उम-, अ, उम्मीदवार के कार्यकर्ता आज सुबह मेरे ऊपर गाड़ी चढ़ाने का पूरा पूरा इन लोगों ने प्रयास किया। और ये मैं इस चीज की खुली, अ, आप सब लोगों को कहती हूँ कि अभी भी होशियार हो जाइए, नहीं तो ये नए वाले जो रेवतराम Danga जी हैं ये आपके ऊपर और भी ज्यादा अत्याचार करेंगे।